नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। संसद के विशेष सत्र को लेकर इंडिया में शामिल लोकसभा और राज्यसभा सांसदों ने मंगलवार शाम मल्लिकार्जुन खड़गे के घर मीटिंग की। इस बैठक में निर्णय लिया गया कि इंडिया अलायंस में शामिल 28 पार्टियों में से 24 पार्टियां 18 सितंबर से शुरू हो रहे संसद के स्पेशल सेशन में शामिल होगी। एक न्यूज एजेंसी के मुताबिक कांग्रेस संसदीय दल की अध्यक्ष सोनिया गांधी इन 24 पार्टियों की ओर से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को लेटर लिखेगी। केंद्रीय संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने पिछले हफ्ते 18 से 22 सितंबर तक संसद के 5 दिन के विशेष सत्र के बारे में जानकारी दी थी। फ्लोर लीडर्स के बाद मीटिंग के बाद कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे ने कहा, मोदी सरकार पहली बार बिना एजेंडा बताए संसद का विशेष सत्र बुला रही है। किसी भी विपक्षी दल से न तो सलाह ली गई और न ही जानकारी दी गई। यह लोकतंत्र चलाने का तरीका नहीं। हर दिन मोदी सरकार एक संभावित एजेंडा की कहानी मीडिया में पेश करती है, जिसे लोगों पर बोझ डालने वाले मुद्दों से ध्यान भटकाने का एक बहाना तैयार होता है। भाजपा महंगाई, बेरोजगारी, मणिपुर, चीन के अतिक्रमण, सीएजी रिपोर्ट, घोटाले जैसे मुद्दों से ध्यान हटाकर लोगों को धोखा देना चाहती है। संसद के विशेष सत्र में कोई भी विधेयक पेश नहीं होगा, न ही ज्वाइंट सेशन बुलाया जाएगा। 5 दिन में 4-5 प्रस्ताव लाए जाएंगे, जिन पर चर्चा होकर उसे ध्वनि मत से पारित किया जाएगा। संसदीय कार्य मंत्रालय के सूत्रों के मुताबिक दोनों ही सदनों की चर्चा के लिए विशेष सत्र बुलाए गए हैं, लिहाजा ज्वाइंट सेशन नहीं होगा। अगर ज्वाइंट सेशन होता तो लंबित पड़े किसी महत्वपूर्ण विधेयक जैसे महिला आरक्षण विधेयक या एक देश एक चुनाव के पेश होने की संभावना बनती। सूत्रों का कहना है कि जी ट्वेंटी, चंद्रयान 3 की सफल लैंडिंग, देश के तीसरी आर्थिक शक्ति बनने और इंडिया की जगह भारत का इस्तेमाल करने को लेकर सरकार प्रस्ताव पेश कर चर्चा के बाद उसे पारित करा सकती है। इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।